है गाईज मैं हूँ अतुल और आज के इस वीडियो यानि कि जो है जो सीरीज में स्टार्ट किया हूँ हैस्टेक टेक अतुल का पहला वीडियो है और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं इस lockdown के टाइम पे आखिर कौन कौन सा opportunities है जो कि आप अगर apply करते हैं तो as a electrical engineer future में जो है आपके काम पे आने वाला है यानि कि आप सभी लोग को पता होगा 17 में तक जो है ये lockdown को बढ़ा दिया गया है तो please वीडियो से अंग तक देगी है आपको जो है quality content में देने ही goals कर रहा हूँ ताकि आप अपने life में इसे implement कर सकें तो चलिए बिना किस देरी के वीडियो को start करते हैं Guys, basic electrical से related जो भी वीडियो से मैं उसका link उपर eye button पर देदूँगा आप उधर से जाकर के एक वाल उसे check कर सकते हैं सबसे पहले मैं ये बताना चाहूँगा कि आज के time पे बहुत से people जो है इधर उधर के बाते कर रहे हैं और वो अपने time को जो है इक तरह से waste कर रहे हैं यानि कि जो भी उनके हातों में नहीं है आज वो उन चीजों को लेकर के चर्चा कर रहे हैं लोगों से इसके बारे बात कर रहे हैं तो मैं बताना चाहता हूँ कि आपके हाथ में जो है आप जिस field पे है अभी आप कुछ भी काम कर रहे हो आप अगर उस field से related काम करोगे तो अभी आपका जो है बहुत वो effective रहने वाला है क्योंकि आपके पास अभी 24 x 7 जो है time available है बाद में ये नहीं रहने वाला है तो as electrical engineers आप क्या क्या कर सकते हैं सबसे पहले मैं जो फ्रेसर के बारे में बात करूँगा और उसके बाद बात करता हूँ experienced वालों का अगर आप एक फ्रेसर इंजिनियर है सबसे पहले आप जो भी equipment आप plants में देखे हैं उन सभी का एक list बनाना स्टार्ट करिए suppose मानलीच ये MCB देखे हैं तो ये MCB जो है बहुत से type का होता है A, B, C, K तो जो भी हो आपको जो है इसके बारे में एक detail knowledge यानि की notes बनाना है MCB, relay, RCCB मतलब जितना basic हम लोगों का equipment है न आप APFC panel के बारे में पढ़िए आप जो है किसे drives के बारे में पढ़िए आपको अभी इतना tension नहीं लेना है आपको बस basic से basic जो भी equipment आप देख रहे हो यानि कि आप अगर proxy देख रहे हैं तो कौन सा proxy है हम लोग किस तरह से उसे implement करते हैं इस सब चीजों को जब आप thought process में लाओगे और जब आप लिखना start करोगे तो वो जो है आपके mind में rewind हो जाएगा और इससे क्या होगे कि आप जब फिर से plant में जाओगे और plant में जाने के बाद उस चीज को देखोगे उसमें जब काम करना start करोगे तो देखिएगा आपका जो काम करने का तरीका है वो पूरा बदल जाएगा मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ क्योंकि मैं भी जब plant join किया था आज मेरा एक साल complete होना चला है तो मैं तीन मेहना सिप साइट पे घूमा था और सच बताता हूं उस टाइम जो है मंझे कोई बताने वाला नहीं था कि यह ऐसा होता है बस बहुत से कोई आते थे हैं हाँ यह ऐसा है लेकिन किया काम करता है कैसे वह work करता है किस तरह से हम लोग करते है بال कोई होई बताया लेकिन मेरे पास opportunities उस time था कि मेरे पास एक android font था जिससे मैं अभी suit कर रहा हूँ तो मैं जो भी चीज़ देखता था ना suppose माली जै मैं एक relay देख रहा था तो उस relay के बारे में मैं room पे आकर के उससे related कितना notes लिखा हूँ और मैं वो copy भी दिखलाना चाहता हूँ यह है वो copy जो कि आज एक साल हो गया है और इसमें पुरा notes भरा हुआ है तो मैं जो भी चीज़ों को देखता था उस चीज़ों को इस copy में लिखता था तब जाकर कि आज मुझे यह electrical engineer के बारे में थोड़ा सा समझ आया हुआ है तो आप भी अगर एक Fraser हैं आप भी अपने engineering life को जो है enjoy करते हुए आगे चल सकते हैं तो आपको जो है यह बस ही करना है जो भी equipment आप देखे हैं उस चीज़ को आप जो है notes बनाना start करिए आप देखेगा कि आप जब इसके उपर काम करना start करेंगे अपने plant में तो आपका जो काम करने का experience बढ़ेगा दूसरा आपका काम करने का तरीका भी change हो जाएगा तो guys मैंने भी जो भी बाते बताया यह एक Fraser engineers के लिए था guys अब बात करते हैं experience engineers के वारे में यानि कि क्या हुआ था कि lockdown के पहले बहुत से engineers ऐसे थे जो कि अपने cv जो है दूसरे platform यानि कि दूसरे industries में देगे रखे थे और उसका job जो है कुछी दिनों में जो है लगने वाला था ऐसा जो है 70% cases हुए थे इस lockdown के पहले लेकिन जैसे lockdown पढ़ा सारा जो है extend हो गया date मैं बताना चाहता हूँ और वो कैसे आप जो है सोच रहे होंगे इंटरनेट पर जाईए और इंटरनेट पर सर्च करिए कि interview question for electrical engineers उस देगा मैं आपको जो है general interview question, behavior question, technical question, बहुत सारे ऐसे questions मिलेगे जो कि आपको उसका preparation करना चाहिए कुछ question में जो है आपको example के तौर पर आना चाहता हूँ कि आप मुझे बताइए एक ऐसे job के वारे में जहां पर आपको जो है बहुत जादा कठिनाईया आई यानि कि आप जो है बहुत critical situation में थे और उस critical situation से आप कैसे बाहर निकल के आए और जो भी problem था उसे आप किस तरह से sort out किये और ये भी पूछ सकता है कि आप से भी बैतर मैंने engineers का interview लिया है तो मैं आपको क्यों चुनूँ तो जब आप ये सब question को अपने दिमाग पे लाना start करेंगे तो आपको जो है ये सब ये सभी का answer जो है आप कहीं से बढ़ करके या फिर मेरे बात को सुन करके नहीं इसका preparation कर सकते हैं इन सभी question में जो है आपका experienced ही काम आने वाला है आगे चल करके तो guys अगर आप एक experienced engineers हो तो आपके पास तो सारा knowledge है electrical से related लेकिन अब आपको तयारी करना है कि how to handle interviewer interview जो ले रहा है उसके हर एक सवाल को perfect जवाब कैसे दें और perfect जवाब दे करके उसे embrace कैसे करें तो guys I hope कि आज के इस वीडियो से आपको कुछ न कुछ जरूर सीख मिली होगी अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो please अपने दोस्तों के साथ share करिए और चैनल पर नहीं है तो please चैनल को subscribe कर दीजिए तो guys मिलते हैं next वीडियो में तब तक अपना ध्यान